वोकल न्यूज शैडोल के साथ वॉलेंटेर के तौर पर जुड़ें, रोजगार और प्रसिक्षन का मौका पाएं, स्क्रीन पर दिये हुए नमबर पर संपर करें नमस्कार मेरा नाम है इशा भंडारी और आप देख रहे हैं वोकल न्यूज शैडोल निर्मान का एक मामला सामने निकल करके आया है जहां बड़ा तालाप के पास स्तरहा एवं मोर में अग्याद द्वारा अवैध निर्मान किया गया है इस बात के शिकायत अंबेटकर नगर वॉड तीन निवासी मुकेश ने कलेक्टर को की जिसमें उन्होंने बताया कि बढ़ार की अनुफर रोड में 200 मीटर की दूरी पर मुक्ख मार्ग से लगे हुए सरकारी आराजी में किसी व्यक्ति ने अवैध निर्मान कर लिया है सबसे मैतवपूर और गौर करने वाली बात ये है कि ये निर्मान मुक्ख मार्ग से इतना करीब है कि कभी न कोई हाथसा हो सकता है वैसे तो प्रशासन द्वारा वैध निर्मान हटाने को लेकर कई अवियान चलाए जाते हैं लेकिन मुक्ख मार्ग पर वो भी सरकारी आराजी पर इस निर्मान की और प्रशासन की आँख नहीं गई और इससे ये साफ समझादा है कि प्रशासन केवल धेंडोरे पीटने में सक्षम है और वो भी तब जब चुनाव सर पर हूँ शिकायत करता नहीं ये मांग जुताई कि बड़ा तालाब के पास तराहे इवन मोड को का अतिक्रमन से मुक्त करवाया जाए जिससे नकेवल रहागीरों वो कॉलनी के लोगों को सुगमता मिले और ये मार्क दोरघटना मुक्त हो सके अब देखने वाली बात ये होती है कि शिकारत के बाद कब तक इसा वैद निर्मान कारे पर कारवाही की जाती है आखिर कब तक प्रशासन अपनी नीन से जाकर लोगों को हो रही मुसीवतों का जायजा लेती है धन्यवाद आज की वीडियो में वैसे इतना ही यदि आप हम यूट्यूब पर देख रहे हैं तो लाइक शेयर और सुब्सक्राइब जरूर करें और यहीं पर इस लूक पर देख रहे हैं तो लाइक और फॉल्व जरूर करें धन्यवाद